Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज हमारी सेकंड क्लास है हिंदी मीडियम के लिए, चैप्टर है हमारा Differential Equation यानी कि अवकल समीकरण। कल पहली क्लास में मैंने आपको ये समझाया था कि अवकल समीकरण क्या हुआ करते हैं, ओके, और उनकी कोटि व घात कैसी होती है। और अवकल समीकरण, अब देखिए अवकल समीकरण क्या होते हैं, कोटि व घात के बाद अब आता है कि अवकल समीकरण बनते कैसे हैं, ओके। तो आज का टॉपिक है अवकल समीकरण को बनाना, अवकल समीकरण को बनाना, ठीक है ना। तो आज हमारे पास अवकल समीकरण बनाएँगे। कल मैंने बता दिया था अवकल समीकरण क्या होते हैं, ऐसे समीकरण जिनमें कम से कम एक अवकलज पद हो, डी वाई बाई डी एक्स, कम से कम एक पद हो, उसको हम क्या बोलते हैं, अवकल समीकरण। ज़्यादा कितने भी हो बेटा, मगर कम से कम कितने होंगे, एक। अब अवकल समीकरण को बनाने के लिए आपके पास एक सामान्य समीकरण दिया रहेगा जिसका नाम होता है बीजगणितीय समीकरण। आपको एक एल्जेब्रिक समीकरण दिया रहेगा, बीजगणितीय समीकरण नहीं तो एक सामान्य समीकरण दिया रहेगा, जैसे y equal to y is equal to मान लो आपके पास दिया गया है टू साइन एक्स, ये आपके पास एक सामान्य समीकरण आपको दिया गया है। इसका अवकल समीकरण बनाना है, कुछ नहीं, इसको आप हल कर दीजिए, इसका अवकलन कर दीजिए, तो d by d x equal to कितना हो गया, टू कॉस एक्स हुआ, और d by d x minus two cos x equal to कितना, जीरो। क्लियर हो गया ना। तो ये बन गया आपका अवकल समीकरण। तो मतलब अवकल समीकरण बनाने का रास्ता क्या है, आपके पास एक सिंपल फंक्शन दिया रहेगा एक्स एफ एक्स का, सिंपल फंक्शन दिया रहेगा एफ एक्स का, आपको क्या करना पड़ेगा, इसको अवकलन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, अवकलन। तो आपके पास आ जाएगा अवकल समीकरण। क्या आ जाएगा, अवकल समीकरण, ठीक है ना।
अवकल समीकरण।
और ये जो चीज़ होती है, ये जो सामान्य फलन होता है, एफ एक्स का फंक्शन होता है, इसको हम लोग हल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हल।
हल।
इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हल। ये y equal to F x के रूप का दिखाई दे सकता है, या f x y equal to zero के रूप का भी दिखाई दे सकता है। ये सब हल कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं, हल। तो मेनली हमारा जो सिलेबस है उसमें आपको पढ़ना है कि अगर आपके पास कोई अवकल समीकरण दिया गया हो तो उसका हल कैसे निकालेंगे, ये एग्जाम में आपको आना है। अवकल समीकरण को बनाना ना के बराबर आता है, अवकल समीकरण का हल करना आता है। तो एक नॉर्मल सी अप्रोच तो ये बता रही है आपको कि अगर आपके पास समीकरण है और समीकरण से आपने अवकल समीकरण जाने के लिए आपने क्या किया है, अवकलन किया है, तो यहाँ से वापस आने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, समाकलन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, <clears throat> हाँ, परंतु समाकलन ऐसा नहीं होता जैसे कि हम पिछले वाले चैप्टर में सीधे सीधे समाकलन करके आ गए हैं।
समान।
इसमें समाकलन करने के लिए दिए गए अवकल समीकरण को आपको पहचानना पड़ता है। क्या होता है, अवकल समीकरण को पहचानना पड़ता है।
पहचान।
अवकल समीकरण अलग-अलग रूप में आपके सामने प्रदर्शित होगा, तो आपको अवकल समीकरण को पहचानना पड़ेगा। ओके, तो एक चीज हम बात यहाँ पे करेंगे, अवकल समीकरण की पहचान।
अवकल समीकरण की पहचान। तो पहला अवकल समीकरण पहचान करके जो हम पहली विधि लगाएँगे, समझ गए ना, मतलब एस पहली विधि कहलाती है चर प्रतिस्थापन विधि। क्या कहलाएगी?
Sir
चर प्रतिस्थापन विधि, ठीक है ना। ये किस प्रकार के अवकल समीकरण में लगेगी? ये इस प्रकार के अवकल समीकरण में लगेगी जो आपके पास दिखेंगे d by d x equals to f x upon f y, इस प्रकार के में लगेगी ये विधि। D by d x equal to f x upon f y, मतलब वाई के पद वाई की तरफ चले जाएँगे फाइनली, तो ये हो जाएगा d y f y equal to, ये हो जाएगा क्या, एफ एक्स डी एक्स, मतलब ऐसा बना रहेगा और आप फाइनली ऐसा कर लोगे इसको इस तरीके से। फिर क्या करना है, फिर आपको समाकलन कर देना है। ओके, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया ना? <clears throat> क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे डी वाई है, यहाँ पे डी एक्स है, तो आपका समाकलन हो जाएगा और आपका इस तरीके से आंसर आपको प्राप्त हो जाएगा। आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन जिससे आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि किस तरीके से हम क्वेश्चन करेंगे। देखिए, जैसे ये आपके सामने प्रश्न है, पहला दिया गया है अवकल समीकरण x log x d y minus y d x को हल कीजिए। ये आपके सामने समीकरण लिखा हुआ है। तो सबसे पहले क्या करो, डी बाई डी एक्स बनाओ। सबसे पहले क्या करो, d by d x बनाओ।
D Y
तो देखिए ये x log x d y is equal to, उधर जाएगा तो ये वाई डी एक्स हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताओ?
yes sir
हो जाएगा ना। अब देखो मुझे लग रहा है कि मैं डी वाई के नीचे वाई को ले आऊं, क्योंकि डी वाई के नीचे क्या आ जाएगा, वाई, और यहाँ पर one upon x log x और क्या हो गया, डी एक्स। क्लियर हुआ?
yes sir
okay, अब देखिए, अब यदि मैं इसका यहाँ पर फलन क्या है, यहाँ पे फलन देखिए क्या है, वन अपॉन वाई है, काय का फलन, वाई का, और यहाँ पे डी वाई। यहाँ पर फलन क्या है, one upon x log x, किसका फलन है, एक्स का, और यहाँ पर क्या बैठा हुआ है, डी एक्स। और अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया है कि जो फलन हुआ करता है, कौन सी चर प्रतिस्थापन विधि के लिए क्या व्यवस्था होती है, y का फलन <clears throat> y के रिस्पेक्ट में समाकलन बराबर x का फलन और x के सापेक्ष समाकलन। याद आया ना, यही पढ़ाया ना, y का फलन y के सापेक्ष समाकलन और x का फलन x के सापेक्ष समाकलन। तो यही व्यवस्था हो रही है यहाँ पे, मतलब ये मेथड बड़े आराम से हम इस तरीके से सॉल्व कर लेंगे, है ना, इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। तो आइए सॉल्व करते हैं, वेरी सिंपल। <clears throat> देखिए वन अपॉन वाई का इंटीग्रेशन क्या होता है सबको पता होगा, log y. One upon y का क्या होता है, तो ये वन अपॉन वाई का लॉग वाई हो गया।
log y
अच्छा, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन एक्स, मतलब क्या फॉर्मेट लग गया, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना।
yes हाँ
Okay, log x equal to अगर आपने टी माना है तो one upon x d x क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा।
yes sir
तो one upon x d t बन गया, डी एक्स डी टी बन गया, और लॉग एक्स क्या बन गया, टी, तो वन अपॉन टी आ गया, बोलिए हाँ, और ये पूरा का पूरा क्या बन गया, डी टी बन गया, बना कि नहीं बना?
yes sir
तो ये log y equal to log t हो गया, प्लस क्या आएगा, सी आएगा, क्या आएगा, c।
yes sir
एक बार इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। X log x d y equal to y d x. चलिए देखते हैं। X log x d y is equal to कितना है, y d x, y d x, ठीक है। तो y वाले को y के पास पहुंचाइए तो dy के साथ में कौन है फलन, वन अपॉन वाई, और x के साथ x वाले को पहुंचाइए तो dx के साथ कौन है भाई, one upon x log x, है ना।
Yes sir.
ओके, अवकलन का, समाकलन का साइन लगा दीजिए, है ना। आप चाहें तो यहीं पर c लगा दें इधर। <clears throat> अच्छा, दोनों c नहीं लगाना है, क्यों नहीं लगाना है? क्योंकि यहाँ का कांस्टेंट अलग आएगा और यहाँ का कांस्टेंट, फिर इधर उधर करने के बाद फाइनली एक तरफ तो लेके आओगे ना, ये वो सब कुछ करने के बाद है।
अलग है। Yes
चलो ये बोलो कितना हो जाएगा इसका, लॉग y इक्वल टू, देखो <clears throat> one upon x log x में ये ऐसा बैठा हुआ है, अगर आप लॉग x को t ले लो तो d t upon d x equal to कितना हो जाएगा, वन अपॉन एक्स। तो one upon x d x equal to कितना हो गया, डी टी हो गया कि नहीं हुआ? तो ये देखो ये वन अपॉन एक्स है और ये साथ में क्या है, डी एक्स, तो इसकी जगह कितना आ गया, डी टी, और नीचे वन अपॉन लॉग एक्स की जगह क्या है भाई साहब बताइए, t, one upon t, clear हुआ, प्लस कितना सी।
yes sir.
तो log y is equal to one upon t का जो समाकलन हो जाएगा कितना हो जाएगा, लॉग टी, कितना हो जाएगा, लॉग टी और प्लस का सी।
Log log t.
अब देखिए log y equal to log of t की मान हमने क्या लिया था, एक्स लॉग एक्स लिया था ना, लॉग एक्स लिया था, क्या लिया था, लॉग एक्स, तो लॉग लॉग एक्स।
Yes sir.
अब ये जो सी है इसको हम लॉग भी तो मान सकते हैं ना, तो इसका नाम ले लो लॉग सी वन, क्या ले लिया लॉग, क्योंकि कांस्टेंट जो है किसी ना किसी का तो लॉग होगा, तो इसका नाम मैंने ले लिया क्या, लॉग सी वन।
Yes sir. C one.
अब यहाँ से देखिए log a plus log b क्या होता है, लॉग ए इंटू बी होता है कि नहीं होता भाई, log a plus log b equal to होता है लॉग ए इंटू बी, तो इसको हम सॉल्व करेंगे।
Yes yes sir. Yes.
ये देखिए यहाँ पर जो है ये कहलाता है सी वन जो कहलाता है उसको बोलते हैं स्वेच्छ नियतांक। क्या बोलते हैं बेटा, स्वेच्छ नियतांक यहाँ पर हुआ करता है।
X
और ऐसा हल, ये अभी तो हल बन ही गया, वैसे यहाँ तक भी हल बन गया है, कोई गलती इसमें नहीं है, बट फिर भी अपन इसको सिंपल करने के लिए और ज़्यादा अच्छा करते हैं। तो log y equal to log a plus log b, बोलो क्या होता है formula, log a into b, तो यहाँ से हो जाएगा log of a into b, तो log of log x into कितना बेटा, सी वन। अब आप log से log को एलिमिनेट कर सकते हो, log फंक्शन होता है इसलिए काटा नहीं जाता, एलिमिनेट करो यानी गायब कर दो। तो y is equal to log से log हट गया, बोलो कितना आ गया, c one log x, c one log x। ये आपका हलन है, हल है, और इस हल में स्वेच्छ नियतांक बैठा है, बैठा कि नहीं बैठा? तो ऐसा हल जिसमें स्वेच्छ नियतांक बैठा होता है उसमें हल को बोलते हैं अपन कौन सा, सामान्य हल। क्या होता है, सामान्य हल। और जिसमें स्विच नियतांक की मान लो आपको वैल्यू दे दी किसी ने कि भैया सी वन की वैल्यू चार है, कितनी है?
चार।
तो आपने y रख दिया तो y बराबर कितना आ गया? फोर लॉग एक्स। इसको बोलते हैं विशिष्ट हल। क्या बोलते हैं?
विशिष्ट
विशिष्ट हल। तो इस बार क्वेश्चन आया था एग्जाम में कि विशिष्ट विशिष्ट हल में नियतांकों की संख्या कितनी होती है? आंसर कितना? ज़ीरो। अरे भैया नियतांक का मान रख दिया ना, तो नियतांक का मान रखने के बाद स्वेच्छ नियतांक कितने बचे?
yes
ज़ीरो ही तो बचे।
yes
तो ये सवाल आया था कि विशिष्ट हल में बताइए स्वेच्छ नियतांक कितने होते हैं? आंसर क्या था? शून्य। जबकि जबकि सामान्य हल में स्वेच्छ नियतांक कितने होंगे? जितनी अवकल समीकरण की कोटि होगी। कोटि <clears throat> क्या होगी? कोटि। तो ये कितने कोटि का था? देखो ध्यान से, एक कोटि का, प्रथम कोटि का था एक क्वेश्चन ना, जब हमने सॉल्व किया था डी बाई डी एक्स बनाया था, तो ये, ये
डी स्क्वायर अगर होता है डी स्क्वायर माइनस दो वो समय वो आते हैं।
हाँ तो दो होते, तो कितने होते?
स्विच नहीं।
हाँ दो स्वेच्छ नियतांक होते। यहाँ पर कितनी कोटि थी? कोटि एक थी, तो एक कोटि होगी तो कितने स्वेच्छ नियतांक? एक स्वेच्छ नियतांक। चलिए तो इसको जल्दी से अपनी कॉपी में एक बार करिए, दो मिनट का टाइम लीजिए आप लोग, जल्दी से इस क्वेश्चन को एक बार कॉपी में करके दिखाइए।
सर जैसे
चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, बताइए बनेगा कि नहीं बनेगा? क्वेश्चन नंबर टू है ना, बताइए बनेगा कि नहीं बनेगा? D y by d x equal to e की power x minus y plus x e की पावर वाई, बताइए क्या करना है? वही है, चर प्रतिस्थापन विधि लगनी है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ई की पावर x माइनस वाई को हम लिख देंगे ई की पावर x इंटू ई की पावर माइनस वाई। देखिए ई की पावर x इंटू ई की पावर माइनस वाई और प्लस x इंटू ई की पावर कितना?
minus
माइनस वाई। अब मैं यहाँ से ई की पावर माइनस वाई कॉमन ले लूंगा तो ये बन जाएगा वन प्लस ई की पावर कितना? X, sorry x plus e की पावर x। क्या बचेगा? x प्लस ई की पावर x। इसको x के साथ भेज दो और इसको y के साथ भेज दो, बोलो कर लोगे ना?
yes sir
चलिए तो ऐसे देखते जाइए स्पीड में कि कौन सा क्वेश्चन आपको बन जाएगा, जो नहीं बनेगा उनमें हम फोकस करेंगे। ये देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, ये थोड़ा सा नया टाइप का क्वेश्चन है। इसमें आपको कहा गया है कि सिद्ध कीजिए, <clears throat> ये इसमें आपको इस क्वेश्चन में कहा गया है कि सिद्ध कीजिए कि दिया गया हल जो है वो इसका है। हाँ मतलब समझो भैया, ये क्या है? ये हल है। ये क्या है? हल। सिद्ध कीजिए कि ये, भैया इसमें डी बाई डी एक्स का कोई टर्म आपको नहीं दिख रहा है, मतलब ये हल है और ये क्या है? इसका अवकल समीकरण। ये क्या है? इसका अवकल समीकरण।
हाँ कल
तो कह रहा है कि सिद्ध करो कि ये जो हल है ये इसी का है, समझ गए ना? तो इस हल को फल समझो और सिद्ध करना है कि ये जो फल है ये इसी पेड़ का है, समझ गए भैया? तो क्या है करना है अपने पास में, अपन को इस हल को दिखाना है कि क्या ये समीकरण संतुष्ट करता है कि नहीं करता है।
क्योंकि हर हल अपने समीकरण को क्या करेगा?
संतुष्ट।
संतुष्ट करेगा। जैसे आप बचपन में पढ़ के आए हो, लाइन आती थी तो x इक्वल टू थ्री जो था वो दोनों रेखाओं को संतुष्ट करता था कि नहीं करता था?
Yes sir.
क्योंकि x इक्वल टू थ्री क्या होता था? हल। और हल अपने समीकरण को क्या करता है? संतुष्ट करता है। तो आइए संतुष्ट करवाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अपने पास नाइन वाई है, चलो वो तो काम चल जाएगा क्योंकि वाई अपने पास मौजूद है। अपन को क्या निकालना है? Double derivative, d two y upon d x two, d two y upon d x two.
D X two.
अच्छा, एक बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ये किस प्रकार का समीकरण आपके सामने दिया गया है? सामान्य समीकरण की विशेष समीकरण, विशेष <clears throat> ये सॉरी हल, ये कैसा हल है? सामान्य हल की विशेष हल?
विशेष है।
विशेष हल है, क्योंकि इसमें देखिए कोई आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं है, स्विच नियतांक A B C D M ये सब नहीं है।
नहीं। नहीं।
चलो आगे बढ़ाते हैं क्वेश्चन को। तो भैया y बराबर फोर साइन थ्री एक्स है, क्लियर है। अब आइए इसको हल करते हैं। D by D x पहले निकालते हैं, तो d by d x four into three और साइन थ्री एक्स का क्या होता है? कॉस थ्री एक्स हो गया, बारह हो गया, है ना। तो लिख लो, लिखना हो तो ये हो गया बारह कॉस का कितना थ्री एक्स, बट अपन को चाहिए डबल डेरिवेटिव, दो बारह clutch, d square y by d x square, बारह गुणे तीन कितना हो जाएगा छत्तीस, और वो भी माइनस फेंकेगा बाहर कॉस, है ना, और कॉस का कितना होता है साइन का थ्री एक्स आ गया।
Sine three x. Yes sir.
चलो भाई देखो ध्यान से, ये माइनस छत्तीस है, है ना।
Yes sir.
आप इसे क्या minus nine into four sine three x लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो?
Yes sir.
बोले यस और no. Minus nine into four sine three x, clear हो गया ना।
Three x.
Yes sir.
चलिए आइए देखते हैं अपने पास जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व कर लेते हैं। हाँ, अब अपने पास जो एल एच एस है उसको लिखो, लेफ्ट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास है d two y by d x two plus का कितना नाइन वाई प्लस का नाइन वाई।
Nine Y. Nine Y.
तो d two y by d x two की वैल्यू हमारी कितनी निकली है, माइनस का छत्तीस और साइन का कितना थ्री एक्स, यस और नो, और प्लस नाइन वाई की वैल्यू कितनी थी four sine three x, four sine three x, ये वाई का हल था।
Three.
तो देखो नौ गुणे चार छत्तीस, ये भी छत्तीस हो गया। बोलो आंसर कितना आया?
Zero.
मतलब इस हल ने क्या इसको संतुष्ट किया कि नहीं किया?
Yes sir.
या
तो संतुष्ट कर रहा है, मतलब ये वाकई में इसी का हल है। अच्छा दूसरा एक और तरीका होता है, ये तो हो गया फुल देसी मेथड की भैया उठाया और ला करके पुट कर दिया। दूसरा तरीका ये होता है कि जुगाड़ से इससे ये बना लो, इससे ये बना लो।
Then
देखो ये से कैसे यहाँ पे बनेगा, ये d two y by d x two है, ध्यान से देखो इक्वल टू माइनस नाइन और ये क्या है वाई है, है ना।
Y.
अब इसको इधर ले जाओ तो d two y by d x two plus nine y equal to कितना है, जीरो है, यस और नो।
ज़ीरो।
Yes sir.
मतलब अपन ने ये हल लेकर के क्या बना लिया, अवकल समीकरण बना लिया, और वो अवकल समीकरण मिलान कर रहा है। मतलब वाकई में जो हल रहा है उसी का तो रहा है जो इसका अवकल समीकरण है, समझ में आया ना।
Yes.
तो इसके दो मेथड हैं, या तो देसी मेथड से कर लो, कुछ नहीं बन रहा है तो, नहीं तो ले करके चलो और इसको बना दो, डन।
Yes. Yes sir.
चलो तो ये इस तरीके से ये सिद्ध हो जाएगा कि ये इसका हल है।
डन। <clears throat> यस, जब भी कोई क्वेश्चन करो तो वन मार्क कर दिया करो, उससे एक बार पूरा हो जाता है। चलिए अगला समीकरण है d y by d x बराबर s sec x plus tan x का। और भैया वाई तो है ही नहीं है इसमें, मतलब डी वाई सिंपल एक तरफ हो जाएगा और चलो sec x into sec x कितना हो गया, सेक स्क्वायर एक्स, और ये sec x tan x.
Sec square x sec x tan x
अरे प्लेन इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, झंडू क्वेश्चन एकदम, ठीक है ना।
tan x sec x
चलो डन ना, कोई दिक्कत तो नहीं है।
Yes sir. नहीं।
no
अरे सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स भाई श्री, और सेक एक्स टेन एक्स का कितना, सेक एक्स हो गया, एकदम झंडू क्वेश्चन।
हाँ सर।
चलो ये देखो अगला झंडू क्वेश्चन,
सर ये कहीं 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 ये समझ नहीं आता सर, कहीं समाकलन कर देते कहीं अवकलन।
कहाँ करा है अवकलन, कहाँ करा है समाकलन। अरे भैया हमने पहली लाइन में आपको समझाया है, पहली लाइन आज की यही थी, जब हल से, जब हल से बनाना हो अवकल समीकरण तो क्या करोगे, और जब अवकल समीकरण से समाकलन लाना हो तो क्या करोगे, दो ही तो लगना है।
अवकलन। समाकलन। Yes sir.
तो पिछले क्वेश्चन में हमने क्या दिया था, पिछले क्वेश्चन में हमको हल दिया था, याद करो पिछले क्वेश्चन में हमको क्या दिया था, हल, और क्या बनाना था, समझ गए, कंसेप्ट पे अटैक करो भाई, है ना।
Yes sir. हल। अवकल समीकरण।
हाँ अगला समीकरण देखिए, हाँ अगला समीकरण ये अवकल समीकरण इतने को हल कीजिए, देखो बिल्कुल झंडू बाम क्वेश्चन है ये भी, कोई दिक्कत है क्या,
No sir.
no sir tan x
सीधे इधर चला जाएगा, हो जाएगा ना।
Yes sir.
हाँ अगला भी देखो time pass, fully time pass, बोले यस और नो।
Yes sir.
अगला भी देखो time pass question, three x square इधर चला जाएगा, प्लेन इंटीग्रेशन है, कुछ भी नहीं है, प्लेन इंटीग्रेशन, डी एक्स चला गया, यहाँ पे सी लग गया, समझ में आया ना।
Yes sir.
हाँ अगला क्वेश्चन देखो, एक्स स्क्वायर डी एक्स है, तो पहले डी एक्स को ऊपर भेजो, एक्स स्क्वायर को नीचे भेजो, डी वाई को अकेला छोड़ दो, बोले यस और नो,
Yes sir.
yes sir
तो डी वाई बराबर एक्स की पावर माइनस टू हो जाएगा, ठीक है ना, कर लेंगे ना।
Yes sir. Yes sir.
ओके अगला क्वेश्चन देखिए, ओके ये भी एक्स, ये भी एक्स, बिल्कुल कुछ नहीं, इधर को ब्रैकेट लगाओ, डी एक्स को यहाँ भेजो, कर दो इंटीग्रेशन।
Yes sir.
भाई अवकल समीकरण कहना तो गलत बात है, ये तो एक्चुअली पूरी तरीके से इंटीग्रेशन ही है प्योर, थोड़ा सा दिमाग भी नहीं लग रहा है। ये देखो भाई साहब ये क्या है, डी एक्स है, तो पहले अपन को इसको माइनस करना पड़ेगा, करोगे ना, ये इधर आ जाएगा और इसके बाद डी एक्स को उधर भेज दो और ई की पावर थ्री एक्स का अलग, इसका अलग, क्लियर ना,
Yes sir.
yes sir
Yes sir.
डन। अगला देखिए <clears throat> d by d x equal to cos square x, हाँ लो कॉस स्क्वायर वाई इधर आएगा और डी एक्स इधर जाएगा,
yes sir
Yes sir.
यस है ना, ये भैया इसके नीचे आ जाएगा और ये यहाँ ऊपर आ जाएगा, तो कॉस स्क्वायर वाई नीचे आएगा तो क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर वाई, और ये क्या बन जाएगा, कॉसेक स्क्वायर एक्स, हाँ या ना, दोनों तरफ क्या लगा दिया बेटा,
Yes yes sir.
integral
इंटीग्रेशन, सेक स्क्वायर वाई का इंटीग्रेशन क्या होगा, tan y, cosec square x का क्या होता है, minus cot x plus c, answer आ गया लो।
Tan y. Minus cot.
अगला question x square plus one d x को सॉल्व कीजिए, तो डी एक्स के नीचे उधर डी एक्स पहले जाएगा और फिर एक्स स्क्वायर प्लस वन नीचे आ जाएगा, तो one upon one plus x square हो गया, है ना, और डी वाई अकेला बैठ गया, डी वाई अकेला, तो वाई बराबर tan inverse x plus c.
Yes sir. Y.
पूछना कुछ, हाँ चलो ठीक है।
No sir. No sir.
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे sine y sine x sine y, तो एक्स की तरफ साइन एक्स और वाई के नीचे साइन वाई, तो कॉसेक वाई साइन एक्स आ जाएगा, और कॉसेक वाई का इंटीग्रेशन आपको याद होना चाहिए।
Yes.
श्री बताओ कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, इधर देख करके बोलो, कॉसेक एक्स गलत।
Cosec x cot x.
कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन पूछा है मैंने, डिफरेंशिएशन नहीं पूछा आपसे मैंने, इंटीग्रेशन समाकलन पूछा है।
आपका लॉग कोट
नहीं, देखिए कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन लिख लीजिए, ये यहीं पर दिक्कत होती है।
cosec
Log of cosec x minus का कॉट एक्स, समझ गए ना? Log of cosec x minus cot x, clear हुआ?
cot
और एक और होता है minus log cosec x plus cot x, trigonometry की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके minus log cosec x plus cot x. तो एक तो ये हुआ करता है जो सबसे ज़्यादा चलता है, और एक ये हुआ करता है।
cot
क्लियर हुआ ना? अरे भैया आपने सेक एक्स का इंटीग्रेशन पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो?
yes yes
याद करो, log of sec x plus tan x होता है कि नहीं होता?
yes sir
होता है ना, वो ऐसे ही तो होता है इसका भी। क्लियर हुआ? हाँ भाई बोलो, डन, पक्का कंफर्म है?
Sir. Yes.
yes sir
चलो तो कॉसेक एक्स का कर दिया भाई, तो minus log cosec x plus cot x और माइनस कॉस एक्स प्लस सी। तो इसको चाहो तो आप अब, अब एक टर्म बिना लॉग का है और एक टर्म लॉग का है, तो अब लॉग में बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है।
नहीं
अगर सबके सब लॉग में होते तो इसको लॉग में बदलते। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर?
Yes.
yes
डन। <clears throat> अगला क्वेश्चन भाई, डी बाई डी एक्स कुछ नहीं, वाई को नीचे ले आओ, साइन एक्स को ऊपर जान दो, खेल खत्म। देखो क्वेश्चन को जी भर के, हाँ बोलिए क्लियर है ना?
yes sir
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, d by d x equal to x cos x, d by d x equal to x cos x.
X
तो क्या करना है आपको, d by d x equal to x cos x, d x को इधर ले जाना है और एक्स कॉस एक्स बन जाएगा तो आपको प्रथम गुणे द्वितीय का फॉर्मूला लगा लेना है, कर लेंगे ना?
yes sir
Yes sir.
यस, ये भी हो गया। अगला क्वेश्चन है, हाँ भाई ये क्वेश्चन डरा रहा है मगर है बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखो भाई साहब, वन माइनस एक्स और प्लस वाई कॉमन है, तो एक काम करो वन माइनस एक्स जिंदाबाद, यहाँ पे क्या ले लो कॉमन वाई, तो ये हो गया कितना वन माइनस एक्स।
X.
फिर वन माइनस एक्स दोनों से कॉमन ले लोगे तो वन माइनस एक्स बाहर आ जाएगा, ब्रैकेट में क्या बचेगा वन प्लस, अब वाई के नीचे वाई को शिफ्ट कर दो, एक्स के साथ एक्स को शिफ्ट कर दो और इंटीग्रेशन कर दो।
Y.
बोलो बनेगा नहीं बनेगा,
मतलब
Yes sir.
है ना? चलिए सिक्सटीन क्वेश्चन भी डन। अब ये भाई ये तो बहुत आसान है, देखो y के नीचे जाएगा वन अपॉन वाई स्क्वायर और x के साथ को आ जाएगा वन वन प्लस एक्स, है ना?
Tan inverse Y.
तो ये टेन इनवर्स वाई बन जाएगा, उस तरफ x plus x square by two आ जाएगा इंटीग्रेट करके। ये देखो tan inverse y equal to x plus x square by two, done,
Two.
yes sir yes
clear हुआ? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अवकल समीकरण हल कीजिए, d by d x equal to cot square x. तो क्या करना है भाई, डी एक्स को इधर फेंक दो, खेल खत्म क्वेश्चन का, डी एक्स चला गया इधर, कॉट स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कैसे होता है, cosec square x minus one करके minus cot x plus minus x plus c कर लेंगे, खेल खत्म इस क्वेश्चन का।
Minus one.
ठीक है, आइए अब दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, मगर उसके पहले मुझे आपको बताना पड़ेगा दूसरा फॉर्मेट, ठीक ना? तो दूसरे फॉर्मेट के लिए अपन इस क्वेश्चन को ऑपरेशन थिएटर में लेके चलेंगे, तब आपको समझ में आएगा दूसरा फॉर्मेट क्या कह रहा है।
देखिए अभी तक का जो फॉर्मेट था उसमें आपके पास ये था कि d y by d x करने पर यहाँ पर आता था आपके पास पे क्या एफ एक्स और ये होता था एफ वाई, लॉजिकली ये था। तो क्या होता था, एफ वाई चला जाता था डी वाई के साथ और एफ एक्स चला जाता था डी एक्स के साथ। तो ऐसा कुछ हो जाता था कि वाई की पार्टी वाई के डेरिवेटिव के साथ और एक्स की पार्टी डी एक्स के साथ, ठीक है ना। और आप इसको अवकलन कर देते थे तो बड़ा आराम से आंसर आ जाता था। अच्छा, ये तब सपोर्ट करता है मेरे बच्चों जब चीजें गुणे में हो या भाग में हो। महसूस कर लो इस बात को, गुणे में या भाग में।
यस सर। भाग।
जैसे अभी आपने देखा था x log y equal to x log y equal to d y by d x, ऐसा कुछ हुआ था ना। तो क्या था, डी एक्स इधर चला गया, लॉग वाई इधर आ गया, तो x d x equal to कितना हो गया, log y, one upon log y d y हो गया ना। मतलब ये जो फंक्शन है आपका ये कब सपोर्ट करेगा, गुणा है जब, क्या है, गुणा है।
गुणा।
बट देखो यहाँ पे क्या हो गया, क्या आ गया बीच में, प्लस आ गया।
Plus.
मतलब जैसे ही प्लस आ गया है तो थोड़े से चौकन्ने हो जाओ, हो सकता है ये लग भी जाए और हो सकता है ना भी लगे, हो सकता है लग भी जाए या ना भी लगे। अगर लगेगा तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं कॉमन पार्ट, एक्स एक्स के कॉमन पार्ट, जैसे अभी अपने पुराने क्वेश्चन देखे थे, प्लस आया था फिर भी लग रहा था, देखो ये देखो था ना, मगर प्लस आने के बाद भी बीच में क्या इन्वॉल्व था, गुणा।
Yes sir.
ये देखो मल्टीप्लाई। ऊपर वाले क्वेश्चन में देखो ये सब प्लस में थे, थे बड़ा ने चालाकी करके पहले इसको देखो किसमें बदल लिया था, इसमें बदल लिया था, है ना।
Yes sir. Yes sir.
अब ये मेरी बात को पकड़ नहीं लेना सर, ये तो प्लस में है, अरे भैया प्लस में तो है, मगर बाद में कॉमन लेने के बाद देखो गुणा बना लिया था, नहीं बनाया था। हाँ मतलब प्लस तो होगा, बट अपन बाकी सारे क्वेश्चन देखो, बाकी सब में multiply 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 divide multiply divide, ये देखो अभी प्लस में था तो कुछ नहीं, इसको इस तरफ कर दिया था, बन गया था।
Yes.
तो बाकी सब में मल्टीप्लाई डिवाइड मल्टीप्लाई डिवाइड आपको मिलेगा, ठीक है।
Yes.
हाँ <clears throat> तो मतलब कुल मिला के अब आप इसको करने की कोशिश करो, किससे करने की कोशिश करो आप इसको, वो आप इसको यदि उससे करने की कोशिश करते हो जो मैंने आपको मेथड अभी बताई, वेरिएबल सेपरेबल चर प्रतिस्थापन विधि, तो इससे ये हल ही नहीं होगा आपका। ये वाला जो पार्ट है ये हल ही आपको नहीं होगा। देखो करके देख लो आप, ये हल ही नहीं होगा। ये अपने पास क्वेश्चन है, अपन लेके चलेंगे d by d x equal to, बोले सर ने सिखाया था सबसे पहले उसको इधर कर दो, sec x minus y tan x, बोलो हाँ या ना।
Yes sir.
अब भैया अब आप कुल कुछ भी करके x को अलग नहीं कर सकते हो, ये सेक एक्स है और ये y इसके साथ मल्टीप्लाई में है, बोलो कुछ भी करके क्या आप अलग कर सकते हो?
Yes sir.
नो।
नहीं कर सकते। हाँ अगर ये होता कि ये भी सेक एक्स होता अगर एक पल के लिए, तो आपको थोड़ा सा जागना पड़ता है यहाँ पे। मान लो ये क्वेश्चन होता sec x minus y tan x, sorry y sec x तो आपके पास क्या करते फिर? D y by d x equal to बेटा यहाँ से ले लेते सेक एक्स कॉमन और ब्रैकेट में क्या बचता? वन माइनस वाई हाँ अब ये लग जाता चार प्रतिस्थापन विधि, एक्स की पार्टी एक्स की तरफ जाओ, वाई की पार्टी
Y
वाई
वाई की तरफ जाओ, तो डी वाई के नीचे वन अपॉन वाई आ जाता और डी एक्स के साथ क्या आ जाता? सेक एक्स। बोलो हाँ या ना? बट फिलहाल ऐसा कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि ये फंक्शन ही अलग है।
नहीं।
बोलो हाँ या ना? तो हम फिर आपको अपना अलग एक फंक्शन पढ़ाते हैं भाई साहब, जिसका नाम है लीनियर Differential Equation. क्या नाम है?
Linear
Linear differential equation. हम सबसे बड़ी पहचान आपको लीनियर Differential Equation की बना बताते हैं। भैया आपके पास सबसे पहले डी बाई डी एक्स का जुगाड़ कर लो। किसका जुगाड़ कर लो?
D Y
D by D x का। ये Differential Equation जो है किस डिपेंडेंट वेरिएबल में है बेटा? वाई में है। किसमें है?
Y
अगर कहीं पर डी बाई डी एक्स है तो आपको सिंगल वाई कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा होगा, बस एक ही देखना है, सिंगल वाई। अगर इसके अलावा कहीं वाई स्क्वायर दिख गया, वाई क्यूब दिख गया, मतलब सब गलत, सब कुछ नहीं लगेगा, फिर ये मेथड आपकी लगने वाली नहीं है।
नहीं है।
तो आपको केवल ये देखना है डी बाई डी एक्स और फिर आगे प्लस में माइनस में, दो चीज में, प्लस में या
minus
माइनस में।
माइनस में, एक वाई की पावर वन। सर अकेला होगा, अरे इसके साथ जो कांड होना हो करने दो, किसके मल्टीप्लाई डिवाइड जो होना होता रहे, बट वाई की पावर वन जरूर बैठा होगा। समझ में आया?
yes sir
इधर जो होना है इक्वल में, इसके इक्वल में, कुछ भी हो जाए, कहीं भी हो जाए, हमको तो केवल एक चीज से मतलब है डी बाई डी एक्स से, और प्लस हो या माइनस हो, वाई की पावर कितनी? वन हो। समझ गए ना? और इसके साथ जो भी चिपका हो चिपके रहने दो। दूसरा एक पहला ये फॉर्मेट है। दूसरा फॉर्मेट क्या है? दूसरा फॉर्मेट है अगर आपके पास क्वेश्चन है d x by d y, d x by, बोलो डिपेंडेंट कौन, इंडिपेंडेंट कौन, हिंदी में परतंत्र कौन, स्वतंत्र कौन, वाई।
D Y Y X Y
समझ में आया? परतंत्र होता है एक्स और स्वतंत्र होता है वाई।
Y
और उत्तर हमेशा परतंत्र की फॉर्म में दिया जाता है। सुन लो इधर, उत्तर हमेशा किसकी फॉर्म में दिया जाता है? परतंत्र की फॉर्म में। इधर देखो भाई नकुल, d y by d x का उत्तर हमेशा जो आएगा, इसका जो हल आएगा वो वाई आएगा। क्या आएगा?
Y
इस रूप में आएगा, y equal to f x, y equal to मतलब वाई एक्स का फलन है, तो एक्स यहाँ पे स्वतंत्र है और वाई क्या है?
F
परतंत्र है। इसको सॉल्व करोगे तो मे भी आंसर आ गया y equal to x square plus two x, Leo answer आ गया। तो ये वाई इसका हल है क्योंकि अंदर वाई बैठा हुआ है, ठीक है ना। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो d x by d y का फंक्शन है, तो बोलो किसकी पावर वन होगी साथ में?
Y की
अरे गलती कर दी यार, अरे एक्स डिपेंडेंट है, जब डी वाई था तो वाई की पावर वन थी, यहाँ पे कौन है?
D x
D x upon d y है, तो किसकी पावर वन होगी?
D X X की
एक्स की, क्योंकि परतंत्र काय में है ये?
एक्स में
एक्स में है। ये किसमें परतंत्र था?
वाई में
वाई में, तो वाई की पावर वन थी, ये किसमें परतंत्र है?
एक्स में एक्स
तो काय की पावर वन होगी? आ गया समझ में? बस ये तलाश करना है। तो d x by d y की स्ट्रक्चर बने तो किसको ढूंढोगे? एक्स की पावर वन को।
एक्स को
और d y by d x बनेगा तो किसको ढूंढोगे?
वाई की पावर वन को वन
वाई की पावर वन को। इनके साथ जो चिपका होता है प्यारे वो P होता है। क्या होता है?
P
P। यहाँ पे जो चिपका होगा उसके साथ वो क्या कहलाएगा?
P
P। समझ में आया?
Yes
जो आइए इसके दोनों फॉर्मेट में पहले पढ़ा देता हूँ, फिर इसके बाद इस क्वेश्चन को कराऊँगा। पहले इन दोनों के फॉर्मेट आप देख लो कि इसमें कितने कितने फॉर्मेट आ सकते हैं। <clears throat> तो इसके फॉर्मेट हम देख लेते हैं। बच्चों, इसके दो फॉर्मेट हैं। इस फ़ंक्शन के, इस वाली समस्या के दो प्रॉब्लम्स होते हैं। इनको बोलते हैं लीनियर Differential Equation. क्या बोलते हैं?
linear difference
लीनियर
हाँ, हिंदी में बोलते हैं रेखीय अवकल, रैखिक अवकल समीकरण, रेखीय अवकल समीकरण।
समीकरण।
अब भैया रेखी तो पूरी दुनिया में फेमस है कि रेखी का मतलब क्या होता है। अरे जहाँ पर डिपेंडेंट वेरिएबल की पावर वन होती है उसको क्या बोलते हैं? रेखीय। तो यहाँ पर d y by d x plus p into y की पावर कितनी?
one
वन इक्वल टू क्या? क्यू। पी और क्यू क्या है? जो कुछ ना समझ में आया वो कांस्टेंट होता है। यस और नो? ये गुणांक है।
yes
क्या है? गुणांक। तो पी और क्यू क्या है? गुणांक है। पी और क्यू क्या है?
गुणा
गुणांक। तो पी और क्यू क्या है भाई साहब?
गुणा
गुणांक हैं। और गुणांक होंगे तो काय के फलन होंगे? एक्स के। किसके फलन होंगे?
एक्स
एक्स के। अब आप कहोगे सर वाई क्यों नहीं हो सकते हैं? बेटा मान लो अगर ये वाई हो गया और वाई में अगर वाई स्क्वायर हो गया तो क्या ये रेखिक रह गया कि नहीं रह गया? बात टूट गई ना, वाई की पावर कितनी होनी थी और यहाँ पे कितनी हो गई?
one two
बोलो हाँ या ना।
यस
इसलिए कभी वाई के गुणांक हो
नहीं सकते
नहीं सर।
नहीं सकते। किन के गुणांक होना पड़ेगा?
सर अगर और ऊपर एक्स है तो तब तो वाई के हो सकते
हाँ।
हाँ, अगर ऊपर नहीं, ऊपर एक्स है तो फिर यहाँ भी एक्स है, ये कह रहे हो क्या?
हाँ।
हाँ, तो अभी आएगा सेकंड फॉर्मेट आ रहे हैं अपन। पहले पहला फॉर्मेट देख लें तो d y by d x plus p y equal to q. समझ में आ गया ना? तो ये किसमें रेखिक अवकल अवकल समीकरण है?
Yes
वेरिएबल वाई में। किसमें है ये?
variable y y
वेरिएबल वाई में। तो इसका जो हल निकलेगा तुम बताओ मुझे कैसा निकलेगा? वाई बराबर एफ एक्स के रूप का निकलेगा कि एक्स बराबर एफ वाई के रूप का निकलेगा? बताओ सोच करके।
Y Y
इसका जो हल निकलेगा वो किस तरीके का दिखाई देगा?
Y F
वाई बराबर एफ एक्स, बिल्कुल सही, क्योंकि इसका हल अपना वाई निकलना है तो इसलिए इसका हल निकलेगा वाई बराबर
F x F x
F X
एफ एक्स। सबसे ध्यान की बात, y की पावर कितनी होगी? वन।
one
चलो अगला देखते हैं, अगला अवकल समीकरण d x by d y, d x by plus p, बोलो किसकी पावर वन?
d y
एक्स की पावर
X
एक्स की पावर वन इक्वल टू कितना?
क्यू
क्यू। यहाँ पी और क्यू क्या होंगे बोलो?
गुणांक
गुणांक होंगे। और किसके फलन हो सकते हैं पी और क्यू?
वाई
y
वाई के फलन। किसके फलन?
वाई
y के
वाई के, क्योंकि इंडिपेंडेंट इस बार स्वतंत्र कौन है?
वाई
वाई
वाई। तो पी व क्यू ये क्या होंगे? वाई के फलन। क्या होंगे? वाई के फलन।
फलन
आ गया समझ में ना?
यस
तो चलिए दो प्रकार के फॉर्मेट हमारे बन चुके हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर से रिवाइज करता हूं। पहला फॉर्मेट आया है d y by d x plus p y equal to कितना? क्यू। अब इसको हल कैसे करते हैं? सबसे पहले इसमें हम निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर, समाकल गुणांक। क्या निकालेंगे?
समाकल गुण
समाकल गुणांक। वो होता है आई एफ इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकलता है ई की power integration P d x, E की power integration Q, भैया डी एक्स में हो रहा तो यहाँ भी डी एक्स आएगा, नो प्रॉब्लम।
P D X
अब इसके बाद इसका निकलेगा हल। क्या निकलेगा?
हल
हाँ तो लिखेंगे जिसका हल दिया जा सकता है। कैसे दोगे हल? हल इसका क्या होगा बोलो? वाई होगा ना?
Yes
तो y मल्टीप्लाई बाई कितना? Integrating factor I F y into
I F
I F
I F is equals to integration Q into कितना?
I F D F
I F और यहाँ पे क्या आएगा? डी एक्स और प्लस कितना?
C
सी तो भैया ये फॉर्मेट आपको याद करना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। प्लीज़ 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 इसको याद कर लीजिए। समझ में आया ना? ये दो चीज़ें। सबसे पहले I F निकालना, उसके बाद क्या निकालना? हल निकालना। ये दोनों बातें आपको याद करनी पड़ेंगी। आ जाइए, आगे चलते हैं। आगे है, दूसरा फॉर्मेट है d x by d y plus P. बोलो क्या आएगा? एक्स आएगा कि वाई आएगा?
X
एक्स, क्योंकि एक्स की पावर वन चलेगा, इक्वल टू कितना?
Q
क्यू। हाँ बोलो ये वाई में है कि एक्स में है?
X
एक्स में है। बोलो डिपेंडेंट कौन?
X
X
इंडिपेंडेंट कौन?
Y
वाई। तो इंटीग्रेशन, इंटीग्रेटिंग फैक्टर बताओ श्री, ई की पावर कितना आएगा बोलो?
P D X P D Y Y
P D, हाँ पी डी वाई। अरे भाई पी वाई का फलन है तो किस, कौन अवकलन करेगा इसको, समाकलन करेगा? वाई ही तो करेगा ना।
yes yes
क्लियर हुआ? पी डी वाई। अब इसका सोल्यूशन बताएँगे, कौन बताओगे भाई? आप बताओ प्रभु जी बताइए।
Y Y अरे नहीं ये बता रहा हूँ सर वो वो क्यू
हाँ बोलो। अच्छा नहीं ये क्यों बता रहे हो, ये बताओ ना, क्यों क्यों आएगा भाई? नहीं पहले ये वाला पार्ट बोलेंगे ना आप, ये वाला पार्ट बोलिए ना, लेफ्ट वाला हल जो होगा।
सर तो सर वही बोल रहा था तो आप पहले बोले ये क्यों आएगा इसलिए मैं सीधे वो बोल रहा था।
तो X I F
अरे x आएगा यहाँ, डिपेंडेंट कौन है?
X I F
X, तो आपने y बोल दिया इसलिए मैं रुक गया। X into I F is equal to बोलो इंटीग्रेशन में क्या आएगा?
X I Q I F D Y plus C
Q I F D Y. बस बहुत बढ़िया, समझ गए ना? तो ये दो फॉर्मेट है, इनके बाहर से आपका सवाल नहीं आना बच्चों, बस ये दो फॉर्मेट को याद कर लो, समझ गए ना?
yes yes
क्लियर डन?
yes
<clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका सवाल अब आ गया अपने पास सवाल, उस सवाल को हम हल करते हैं। ये देखिए अपने पास सवाल है d by d x plus y tan x equal to sec x. Okay, तो इसको लिख देता हूँ मैं d by d x plus, भैया अच्छे से लिख दो, टेन एक्स इंटू कितना, वाई इक्वल टू कितना, सेक ऑफ एक्स। तुलना करिए जो हमारा समीकरण है d by d x plus P y equal to Q से। सबसे पहले इसको मास्टर इक्वेशन ए दे दो और इससे तुलना करो। बोलो पी के जैसा कौन, टेन एक्स, क्यू के जैसा कौन,
sec
sec X
सेक एक्स। ठीक है, अब इसके बाद निकालना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ई की power integration P d x, P क्या है, टेन एक्स, और क्या है, डी एक्स।
factor
चलो प्रभु जी बताइए टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है?
tan x तो सर वो
वो नहीं होता। और जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ।
सर सेक
गलत, बिल्कुल गलत भाई, गलत। टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन बता रहे हो गधे तुम। अरे टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग ऑफ,
log
cos x
हाँ बोलो क्या होता है, हाँ log cos x log sec x क्या होता है?
log cos x
लो
लॉग हाँ माइनस लॉग कॉस एक्स होता है, लॉग सेक एक्स होता है ना, है ना।
Minus log cos x.
तो माइनस के चक्कर में मत उलझो, ठीक है ना।
Yes.
यहाँ पे लॉग सेक एक्स हो गया, ई से लॉग क्या हो जाता है? कैंसिल। ई और लॉग एक दूसरे के उल्टे फंक्शन होते हैं, क्या हो जाता है? कैंसिल। बट कैंसिल मत करना, एलिमिनेट करना। फंक्शन को एलिमिनेट किया जाता है, गायब किया जाता है, कटता नहीं है फंक्शन।
Yes.
फंक्शन कोई नंबर नहीं होता है, समझ गए ना।
Yes.
जैसे मेरे पापा का बेटा, यानी कि मैं, पापा का बेटा, है ना, एक्स के पापा का बेटा, ये देखो एक्स के पापा का बेटा क्या आएगा? एक्स ही ना आएगा।
Yes sir.
तो ये थोड़ी ना कि पापा से बेटा कट गया, ये फलन होता है, मतलब कुल मिला के।
Yes
देखा होगा आपने इसको, मैंने डिटेल आपको फंक्शन में तो पढ़ाया ही है। तो मतलब ये छोटी सी समझ है, और कार्ड भी दोगे तो ऐसा कोई पहाड़ गिरने वाला नहीं है। चलो बोलो कितना हो गया?
sir.
सेक एक्स, क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
चलो जी सेक एक्स आ गया, I F आ गया। अब इसके बाद सोल्यूशन लिखते हैं। हाँ भाई इसका सोल्यूशन बोलो, वाई आएगा कि एक्स आएगा?
वही यार।
सर इसका सोल वाई
डिपेंडेंट है, वाई आएगा, हाँ या ना। वाई इंटू क्या आएगा बेटा? I F is equal to integration of I F की वैल्यू क्या? क्यू इंटू आई एफ। बोलो क्यू कितना है इसमें? Sec x
Sec x.
into I F, I F कितना निकला है?
Sec x.
सेक एक्स प्लस कितना?
सी
सी। तो y इंटू आई एफ की वैल्यू फिर से रख दो भैया, सेक एक्स इक्वल टू ये सेक एक्स का इंटीग्रेशन कितना? सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, और डी एक्स भी लगेगा, भूल गया था लगाना, लगा देना, प्लस कितना?
Yes sir.
सी। तो y sec x equal to sec square x का इंटीग्रेशन बोलो क्या होता है?
टेन
टेन एक्स प्लस कितना?
C.
ये आपका आ गया answer y sec x equal to tan x plus c. Done.
Yes.
<clears throat> Yes, तो इस तरीके से आप जो है आप अपने इसको सोल्यूशन क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। <clears throat> हाँ ये देख लीजिए, y sec x equal to tan x plus c, done.
C.
Okay तो बच्चों इसी कंसेप्ट पर आपको ये पूरे क्वेश्चंस लगाने हैं। जरा सा देखिए कैसे करेंगे इन क्वेश्चंस को। अब आप देखते जाइए और बताते जाइए कि आपको क्वेश्चन बनेंगे कि नहीं बनेंगे। देखिए ये है y log y dx minus dy equal to zero. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अच्छा ये तो वेरिएबल सेपरेबल का निकल गया भाई। हम x के dy के नीचे किसको लेकर के आएंगे, y log y को, और dx के नीचे x को। और इसका क्या करना है, सिंपल आपको इंटीग्रेशन याद आ गया, पहला क्वेश्चन ऐसा ही था, तो ये भी आपको बन जाएगा, नो प्रॉब्लम एट ऑल।
कहीं पर निगाह कहीं पर।
हाँ इस पर वही लगेगी, और इसके पहले था अपना डिफरेंशियल वाला, लीनियर वाला, ये वाला पार्ट हो गया। इसके बाद देखिए डी, अरे भाई देखते ही बन गया भाई, x की पार्टी x की तरफ और y की पार्टी y की तरफ, बोलो हाँ या ना, है ना।
Yes
और कैसा है, वेरिएबल सेपरेबल, चर प्रतिस्थापन विधि से इसको भी बड़े आराम से आप कर सकते हो, कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है। अच्छा देखो यहाँ पर आने के बाद देखो इसने कितना बढ़िया काम किया है। यहाँ पर आने के बाद इंटीग्रेशन y करने के बाद देखो sine inverse x plus sine inverse c, बोलो हाँ, और फिर sine inverse y minus sine inverse x equal to sine inverse c कर दिया है, फिर फॉर्मूला लगा दिया sine inverse a minus sine inverse b का।
Yes sir.
अब आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, वरना आप यहां तक ही छोड़ के आ सकते हो, नंबर आपको पूरे मिलेंगे, ठीक है।
Yes
है ना? क्लियर हो गया?
Yes sir.
इस पे अब अब देखो स्वादानुसार की बात होती है, बात किसकी होती है? स्वादानुसार। तो स्वादानुसार देखो हम भी साइन, कॉन्स एक्स भी साइन, तो कांस्टेंट भी किसमें? साइन में। सारे एक एक जैसे ले लिए जाते हैं, तो एक तरीके से सोल्यूशन अच्छा सुंदर दिखने लगता है। चलो भाई आ जाओ। इसके बाद ये होमोजीनियस है, होमोजीनियस की मेथड मैं कल आपको पढ़ाऊंगा, आज होमोजीनियस नहीं करा रहा हूँ, ओके। कल मैं आपको होमोजीनियस का क्वेश्चन कराऊंगा। और देखते हैं आगे। हम्म, ये देखिए one plus x square d y by d x और टू एक्स वाई। ओए भाई देखो टकरा आ गया, वाई की पावर कितनी है?
One.
वन है ना, मगर देखो d y by d x का coefficient one plus x square है, कर दो दोनों तरफ भाग वन प्लस एक्स स्क्वायर से, तो इधर का दे दिया भाग, देखो वन हो गया, टू एक्स के नीचे जाके बैठ गया और four x square upon one plus x square.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अब पी और क्यू को छाट लोगे, इंटीग्रेशन कर लोगे, और इस क्वेश्चन पे इंपॉर्टेंट लगाओ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया है, ओके।
Yes sir.
चलो अगला क्वेश्चन देखो, ओ भाई ये देखो, बोलो वाई की पावर कितनी दिख रही है?
One.
वन दिख गया।
Yes sir.
कौन सा है ये? लीनियर। कौन सा है? लीनियर।
Linear.
तो वन प्लस एक्स स्क्वायर नीचे जाएगा, two x upon one plus x square, cos x के नीचे one plus x square. Done कर लोगे ना?
Yes sir.
यस <clears throat> ओके। आ, ये देखिए, ये ये वाला क्वेश्चन कौन सा है? ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है, कल इसको कराऊंगा। आगे देखते हैं, देखो जी, हाँ, x one plus y square y one plus x square d y, तो सबसे पहले डी वाई और डी एक्स को अलग, चर प्रतिस्थापन, वेरी गुड आंसर, चर प्रतिस्थापन से इसको अलग अलग कर लो, बड़े आराम से सॉल्व हो जाएगा। ओके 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 ओके, हम्म, ये देखिए d y by d x equals to इतना है, ठीक है ना, d y by d x equal to इतना है।
Yes sir.
अरे रुकिए जरा जनाब, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, बोलो x plus y plus one, अगर मैं इसको पलटी मार दूं तो बोलो d x plus d x upon कितना? डी वाई। कुछ दिखा x की पावर कितनी है?
One.
दिख गया?
Yes sir.
तो d x by d y minus x minus x, इधर कुछ नहीं बचा तो कितना? वाई प्लस वन, दिख गया?
Yes sir.
तो d x by d y plus p x equal to q की फॉर्मेट आ गई कि नहीं आई? आप कर लोगे ना?
Yes.
तो यदि मैं बोलूं इसको तुलना करने के बाद d x by d y plus p x equal to कितना? क्यू, तो बोलो पी के जैसा कौन? माइनस वन, क्यू के जैसा कौन? वाई प्लस वन।
Y plus
ये देखो मैच कर लो, पी के जैसा कौन? माइनस वन, और क्यू के जैसा कौन? Y plus one.
one.
Okay जरा बता दीजिए परउहा जी, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा इस बार? ई की पावर,
Sir e की पावर वो डी वाई होगा।
बिल्कुल सही, पी डी वाई, ठीक है ना। तो हो गया, इसको इस तरीके से सॉल्व कर लीजिए। बस यही थोड़ा चौकन्ना रहना पड़ेगा आपको कि एक्स का फलन है कि वाई का फलन है। लियो भाई कुछ दिखा? अरे कुछ दिखा कि नहीं दिखा? सबसे पहले इनको उधर करो, बोलो हाँ या ना। अरे इतनी बड़ी मल्टीप्लिकेशन देख करके मेरे मन में तुरंत लड्डू फूटता है कि पक्के से ये क्या होगा, वेरिएबल सेपरेबल। क्या होगा ये?
Variable separable.
देखो ना, एक्स के बराती, यहाँ भी एक्स के बराती, यहाँ वाई के बराती, यहाँ वाई के बराती, और इनको तो उधर जाना ही था, बोलो हाँ या ना।
Yes sir.
तो इधर का उधर किया, उधर का इधर किया, देखो सेक स्क्वायर वाई के नीचे क्या आ गया? Tan y, sec square x के नीचे क्या आ गया?
Yes sir.
टेन एक्स, नीचे दुकान ऊपर पकवान, तो लॉग आ जाएगा भाई, कर लोगे यार।
डन। चलो अगला समीकरण देखो भाई, देख करके बताओ, बोलो y की पावर कितनी है?
One.
वन है, दिख गया।
Yes sir.
तो इसको इधर लेकर क्या आओगे तो बन गया ये अवकल समीकरण, डिफरेंशिएशन लीनियर वाला बन गया ना।
Yes sir.
यस। <clears throat> चलिए अगला देखिए, x plus y divide d x equals to one. भाई फिर से वही काम करना है, इसको पलट दो तो x plus y equal to हो गया डी एक्स अपॉन कितना, काय में है अवकल समीकरण, x में कि y में?
D Y. Sir X
x में है, और x की पावर कितनी है, कर लोगे बस तो कर लेना।
one. Yes sir.
ओके हाँ। <clears throat> चलिए d y by d x, बोलो y की पावर कितनी, तो कॉस स्क्वायर एक्स का डिवाइड कर दो दोनों तरफ, हाँ या ना, तो d y by d x plus p y equal to Q की फॉर्म में आ जाएगा, आंसर कर लोगे, ठीक है ना, one upon cos square x बन जाएगा, बिल्कुल सही।
One. Yes sir.
हाँ बोलो y की पावर कितनी, क्या करना पड़ेगा,
One. Sir.
Log x का डिवाइड
बिल्कुल सही, ठीक है ना, और उसके बाद पूरा का पूरा उसी फॉर्म में हो जाएगा, ठीक है, ओके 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 ओके। अब देखो बेटे, हाँ dx, बोलो यहाँ पे x है, दिख रहा है, और यहाँ पे x की पावर कितनी है, वन, तो देखो dx के नीचे dy लाओगे, इधर कितना बचेगा, tan इनवर्स y माइनस कितना, और यहाँ बैठा है one plus y square, one plus y, इसके नीचे भी इसके नीचे भी वन प्लस वाई, बोलो x की पावर कितनी है, वन, बन गया फॉर्मेट, कर लेंगे ना आप, बस उस साइड ले जाइए इसको और पी एक्स प्लस क्यू की फॉर्म लगा करके सॉल्व कर लीजिए।
Yes sir. One. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
क्लियर? चलिए <clears throat> ठीक है, बिल्कुल उसी तरीके से देखिए यहाँ पे d x by d y है, x की पावर कितनी है, वन है, तो सबसे पहले हमको क्या बनाना पड़ेगा, d x upon
One.
D Y
D Y.
d y, x upon d x upon d y बनाना पड़ेगा, क्लियर है ना।
Yes sir.
तो इसको पूरे को पलट के ले जाना d x upon d y, और इसको थोड़ी सी मेहनत लगेगी इसको,
मतलब सर जिसकी पावर वन है उसके फॉर्म में लेके जाए।
हाँ उसकी फॉर्म में लेके जाना पड़ेगा तभी तो बनेगा ना, है ना, d x upon d y, क्योंकि भाई फॉर्मेट में ही एक्स की पावर वन होती है या वाई की पावर वन होती है।
वन है यस सर। और सर अगर एक्स स्क्वायर है वाई स्क्वायर भी है तो दोनों स्क्वायर मतलब ये वाली नहीं लगेगी।
अरे ऐसा ऐसा फिर फिर ये नहीं लगेगी। मैंने कहा अगर जिसका आपका, जैसे आपके पास d y by d x है और यहीं पर मौजूद है वाई स्क्वायर, तो पक्का ये लीनियर नहीं होगा, वाई में लीनियर नहीं होगा।
नहीं
फिर आप तलाश कहो कहीं सिंगल एक्स तो नहीं मिल रहा है, और अगर सिंगल एक्स मिल रहा है तो d x by d y बनाने की कोशिश करो, क्योंकि अगर d x by d y आ गया और पी एक्स आ गया तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की पावर में, किसमें हो जाएगा, एक्स की पावर में।
एक्स की पावर।
समझ में आया ना। अब जैसे देखो ये d y by d x तो है, मगर क्या बैठा हुआ है, वाई का, मतलब किसी भी हालत में वाई की पावर में तो हो नहीं सकता ये, कभी भी ये वाई में डिफरेंशियल हो नहीं सकता है।
Square. नहीं।
चलिए तो आज के लिए इतना ही, जल्दी से प्रैक्टिस करिए इसकी, आगे के क्वेश्चन कल कराएँगे। निकाल लीजिए बुक्स और इसको सॉल्व करते हैं। आज बच्चों जितने क्वेश्चन मैंने कराए हैं आज उन पर बेस्ड आपको जल्दी जल्दी से फुल स्पीड में करने हैं क्वेश्चन एग्जाम पास में। चलिए थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय।